क्वेश्चन दिया है निम्न को अवरोही क्रम में लिखिए। अवरोही क्रम यानी घटते हुए क्रम में लिखना है। सॉल्व कर लेंगे इसे। ये दिया है क्यूब रूट चार, तो इसको हम लिख सकते हैं चार की पावर एक बटे तीन, और ये दिया है रूट टू, तो इसको हम लिख सकते हैं दो की घात एक बटे दो, तीन की पावर एक बटे छः, और ये दिया है पाँच की घात एक बटे चार। तीन दो छः चार, इनका एलसीएम ले लेंगे तो इनका एलसीएम आ जाएगा बारह। अब इस बारह का गुणा कर देंगे चार की घात एक बटे तीन में, दो की घात एक बटे दो में, तीन की घात एक बटे छः में और पाँच की घात एक बटे चार में। तीन का भाग दे देंगे बारह में चार, तो हो जाएगा चार की पावर चार, दो से भाग दे देंगे बारह में छः, तो हो जाएगा दो की पावर छः, छः से भाग दे देंगे बारह में दो, तो हो जाएगा तीन की पावर दो, और चार से भाग दे देंगे बारह में तीन, तो हो जाएगा पाँच की पावर तीन। चार की पावर चार होता है दो सौ छप्पन, दो की पावर छः होता है चौंसठ, तीन की पावर दो होता है नौ और पाँच की पावर तीन होता है एक सौ पच्चीस। अवरोही क्रम में घटते क्रम में लगाना है तो इनको अवरोही क्रम में लगा लेंगे। दो सौ छप्पन, एक सौ पच्चीस, चौंसठ और नौ, तो हो जाएगा cube root four is greater than, तो हो जाएगा five root four is greater than sixty four is greater than nine six root three. तो ये इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा।